हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं LIC के स्टॉक के बारे में। काफ़ी दिनों के बाद LIC में एक मूव आता हुआ देखने को मिला, जहां स्टॉक दो परसेंट से ज़्यादा आपको आज ऊपर बंद होता हुआ देखने को मिला है। बहुत कम ही देखा जाता है कि LIC का स्टॉक बढ़िया कर रहा है। जब से देखिए इसकी लिस्टिंग हुई है तब से ज़्यादा निवेशकों ने कुछ कमाया नहीं है, बस गवाया गवाया है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन आज कंपनी के द्वारा दोस्तों एक महत्वपूर्ण अपडेट दिया गया है। किस पे अपडेट दिया गया है ये आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और इंपॉर्टेंट बात क्या है कि LIC के अंदर जो आज आपको तेज़ी आती हुई देखने को मिली, मेन रीज़न उसका यही हो सकता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, क्या यहाँ पे फिर से तेज़ी की अब आपको शुरुआत होती हुई देखने को मिलेगी, क्या यहाँ पर खरीदारी करने का मौका मिलने वाला है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो दोस्तों LIC का अगर आज आप मूव देखेंगे तो करीबन 2.07% का आता हुआ देखने को मिला। कुछ नहीं कर रहा था, बट अचानक से अगर आप देखेंगे एक स्पाइक बना, फिर स्टॉक में जो तेज़ी थी वो कायम रही, ज़्यादा गिरती हुई देखने को नहीं मिली। हाँ, जो हाइस थे सिक्स नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के वो तो सस्टेन नहीं रह पाए, बट ठीक है, जो भी यहाँ पे मूव आता हुआ देखने को मिला बढ़िया आता हुआ देखने को मिला और कोशिश करी है आज बढ़ने की। अब अगर आप देखेंगे पिछले पाँच दिनों में पॉइंट एट जीरो परसेंट, लेकिन जैसे मैंने कहा गिरावट जो है वो एक महीने में दर्ज हुई हुई है। ट्वेंटी परसेंट स्टॉक ने वेल्थ कम कर दी और जब से लिस्टिंग हुई है तब से करीबन बाईस परसेंट आपको गिरता हुआ देखने को मिला है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं जो जहाँ पे लिस्ट हुआ था वहाँ से, तो गिरावट तो जैसा मैंने कहा कि अनडाउटेडली बहुत होती हुई देखने को मिली है। शेयर लगातार नीचे आता हुआ देखने को मिला है, लगातार गिरावट का दौर यहाँ पर आपको कायम रहता हुआ देखने को मिला है और इन्वेस्टर्स बिल्कुल पैसा नहीं कमा पाए। कह सकते हैं कि LIC का आईपीओ आया, आईपीओ से उम्मीद थी, बट वो उम्मीदों पे कोई खड़ा नहीं आपको स्टॉक उतर पाया। एंड कह सकते हैं कि यहाँ पर इन्वेस्टर्स ने पैसा खोया ही खोया है, जैसा मैंने आपको लगातार कह रहा हूँ। बट आज की अगर बात करते हैं तो LIC में इंटरेस्टिंग क्यों सेशन था आज? सबसे पहले LIC की वॉल्यूम आप समझिए। सो दोस्तों अगर LIC को आज आप देखेंगे, जैसे मैंने क्या कहा कि जो वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली आज के सेशन में वो 46 लाख है। 46 लाख की वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली। LIC में इतनी वॉल्यूम आती नहीं है। डिलीवरी अगर आप देखेंगे तो 25% थी। सेलिंग प्राइस पे अगर आप देखेंगे six seventy eight point five zero, closing price जो है वो six seventy seven point zero five नहीं है, six seventy eight point five zero है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। क्लोजिंग प्राइस जो है वो six seven eight point five zero है और वहाँ पर दस हज़ार तीन सौ बावन ऑर्डर्स आपको देखने को मिलेगा, सेलिंग साइड पे लगते हुए देखने को मिले। आज इंटरेस्टिंग वॉल्यूम हुई क्योंकि एक स्पाइक आया। स्पाइक आने का रीज़न क्या है? Because company जो है दोस्तों वो आपको आई ई वी पर अपडेट देने जा रही है। आई ई वी यानी इंडियन एम्बेडेड वैल्यू। सबसे पहले ये टर्म आई ई वी को आप समझ लीजिए, आई ई वी आखिर होता क्या है, इंडियन एम्बेडेड वैल्यू होता क्या है। तो दोस्तों जो आई ई वी होता है वो सिर्फ इंश्योरेंस कंपनीज पे लगता है। इंश्योरेंस कंपनीज पे आपको देखने को मिलेगा जो ये आई ई वी है, इंडियन एम्बेडेड वैल्यू, वो लगती हुई देखने को मिलती है और इनकी जो वैल्यू है वो निकाली जाती है इससे।
याद होगा आपको कंपनी की बात जब LIC का आईपीओ आया था तो कहा गया था कि इसकी एम्बेडेड वैल्यू क्या है। एम्बेडेड वैल्यू उस समय one times, one point two times, one point five times के आसपास मानी गई थी, राइट। सो एम्बेडेड वैल्यू आखिर मतलब क्या है कि कंपनी की एस्टिमेटेड वैल्यू मार्केट के अंदर क्या है। और इस पे कंपनी के एमडी का भी बयान निकल के आया था। एक महीने पहले जब उनका इंटरव्यू किया गया था तो उन्होंने साफ-साफ कहा था कि determination of LIC embedded value likely to be completed by June 30। कल डेट या क्या जून 30 है कल डेट। सो, अब दोस्तों यहाँ पर कंपनी के द्वारा अपडेट दिया गया है क्योंकि एम्बेडेड वैल्यू क्या लगाता है, is a measure of the consolidated value of share holders interest in the life insurance business. ये साफ-साफ इसका मतलब ये है कि शेयर होल्डर्स का कंपनी के लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस के अंदर क्या इंटरेस्ट है, क्या उसकी एम्बेडेड वैल्यू है, ताकि उसकी वैल्यू पता चले, चल सके, उसको दोस्तों यहाँ पे एम्बेडेड वैल्यू कहा गया है LIC का। अब अपडेट क्या है ये आप सबसे पहले समझ लीजिए, जो एक प्रेस रिलीज कंपनी ने जारी करी है। तो देखिए LIC की तरफ से जो प्रेस रिलीज की गई है वो हम पढ़ लेते हैं। तो क्या है सब्जेक्ट साफ साफ आपको देखने को मिलेगा, filing of press release for then update on exercise to determine Indian embedded value as on March 31 2022। ये साफ साफ दोस्तों कंपनी द्वारा कहा गया है। अब क्या कहा गया है वो प्रेस रिलीज में साफ साफ पता चलेगा। सो कंपनी ने क्या कहा है, further to press release dated May 30, it is informed that the exercise of determining the embedded value on March 31 may take some more time to get completed. Company ने ये कहा है कि जो टाइम चाहिए है हमको वो थोड़ा सा और ज़्यादा चाहिए। कंपनी के एमडी ने पहले कहा था कि 30 जून तक इसकी एम्बेडेड वैल्यू निकल जाएगी, बट अभी तक जो प्रोसेस है वो पूरी नहीं हो पाई है और कंपनी ने कहा है कि हमको थोड़ा सा और टाइम चाहिए। Once completed and after requisite approvals, the required public disclosures of the same will be made in this regard. As of now, we expect the required public disclosures to be made by 15th of July. यानी कंपनी का साफ-साफ कहना है कि अभी तो इसका काम नहीं हुआ है, आईईवी का पूरा काम होता हुआ देखने को नहीं मिला है और 15 जुलाई तक हम जो है वो इस पर अपडेट दे देंगे। 15 जुलाई को हम बता देंगे कि कंपनी की आईईवी यानी शेयर होल्डर्स का इंटरेस्ट कंपनी के लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस के अंदर वो कितना निकल के आ रहा है, कितना निकल के आ रहा है, कितना यहाँ पे शेयर होल्डर्स चाहते हैं कि ये जो लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस है वो आपको इस प्रकार से चलता हुआ देखने को मिले या फिर कुछ चेंजेस, वो दोस्तों कंपनी आपको बताती हुई देखने को मिलेगी fifteenth of July as of now. अभी भी कंपनी ने फाइनली नहीं कहा कि 15 जुलाई तक कर देंगे, बट उनका एक एस्टिमेट है कि 15 जुलाई तक जो है वो इसका रिजल्ट आपको आता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो डेफिनेटली इसके लिए वेट करना पड़ेगा, टाइम लग सकता है। अभी भी यहाँ पे कंपनी कह रही है तो डेफिनेटली 15 जुलाई बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, बट अगर अपडेट निकल के आ जाता तो I think बहुत बढ़िया होता, because market इसके एक्सपेक्टेशन में था। लेकिन अब ये कह सकते हैं कि मार्केट कल किस प्रकार से इस पर रिएक्ट करता है वो डेफिनेटली क्लोजली वॉच करना पड़ेगा। बट जो न्यूज़ है उसके मुताबिक 15 जुलाई तक कंपनी जो अपना, अ, फैसला है वो आपको बताती हुई देखने को मिलेगी। जो भी इनका देखिए यहाँ पर इसका आउटकम निकल के आएगा वो साफ-साफ पता चलेगा।
दोस्तों LIC अगर आप स्टॉक देखेंगे तो अनडाउटेडली पैसा कमा के नहीं दे पाया, लगातार गिरावट देखने को मिली। करना क्या LIC में, अब इसके ऊपर बात करते हैं, ज़्यादा कोई टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। अब LIC अगर अभी आप देखेंगे तो जो 52 वीक लो लगाया था वो लगाया था छः सौ पचास रुपये का, उसके आसपास ही ट्रेड कर रहा है, सत्ताईस रुपये ऊपर ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है, बट कोई बड़ी बात नहीं है। स्टॉक के अंदर यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि सात सौ रुपये के तो ऊपर कम से कम निकले, अगर नहीं निकल पाता है तो दिक्कतें हैं। यहाँ पर गिरावट जो है वो आने वाले टाइम में आपको और बनती हुई देखने को मिल सकती है अगर कंपनी के फाइनेंशियल्स ख़राब निकल के आते हैं। LIC undoubtedly market leader है इंश्योरेंस सेक्टर की, बट जिस प्रकार से दोस्तों हाल फिलहाल में यहाँ पे कंपनी ने कारोबार किया तब से आईपीओ आया, यही अच्छा था कि आईपीओ ना आता, क्योंकि इससे कंपनी को ही लॉस हुआ एट दी एंड. कंपनी का ही अगर आप देखेंगे आईपीओ पिटता हुआ देखने को मिला, कंपनी का खुद का मार्केट कैप गिरता हुआ देखने को मिला, जितना आईपीओ आपको आता हुआ देखने को मिला था मार्केट कैप के साथ, उतना मार्केट कैप कितना वैनिश हो गया, इससे सरकार को लॉस हुआ है। तो सरकार को ही यहाँ पे डिसीजन लेना पड़ेगा कि क्या करना है। हाल फिलहाल में एक खबर भी निकल के आई थी LIC के ऊपर कि LIC जो है वो आपको Vedanta turn to LIC to rupees for rupees five thousand crore as offshore borrowing get costly है, ये खबर निकल के आई थी। दूसरी खबर ये थी कि जो LIC है वो आपको देखने को मिलेगा कि लार्ज कैप स्टॉक्स में ऐड होता हुआ देखने को मिलेगा एएमएफआई के लिस्ट के अंदर, और यहाँ पर ये खबरें निकल के आ रही है। तो अनडाउटेडली खबरें तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट निकल के आ ही रही है, बट स्टॉक बढ़िया काम करे तब जाके देखिए निवेशक खुश होता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन जैसा मैंने पहले भी कहा था कि लॉन्ग टर्म में कंपनी बुरी नहीं लगती है, जो ट्रैक रिकॉर्ड है उसके ऊपर अगर हम बात करते हैं तो डेफिनेटली कंपनी का मार्केट शेयर कम हो रहा है, बट कंपनी को अब ऑनलाइन अपने बिजनेस को लाना पड़ेगा। ऑफलाइन अनडाउटेडली बिजनेस इनका सबसे ऊपर है, बट ऑनलाइन में यहाँ पे कंपनी थोड़ी सी पीछे है। तो उस ऑनलाइन को अगर कंपनी साथ साथ लेके चल पाती है तो डेफिनेटली स्टॉक बहुत बढ़िया कर पाएगा। तो दोस्तों कल का जो टारगेट रहने वाला है, मुझे लगता है कि स्टॉक में गिरावट बन सकती है, बिकॉज ये जो अपडेट निकल के आया वो इतना पॉजिटिव अपडेट नहीं है, क्योंकि अगर आज अपडेट निकल के आ जाता है एक फाइनल हमको पता चल जाता कि हाँ ये क्या करने वाली कंपनी है बिजनेस के साथ, तो डेफिनेटली ज़्यादा बढ़िया होता। बट ठीक है, वेट एंड वॉच करेंगे। स्टॉक अगर यहाँ पर साढ़े छः सौ रुपये के नीचे आता है तो गिरावट जो है वो डेफिनेटली और बनेगी बनेगी, लेकिन छः सौ तीस रुपये के आसपास मुझे लगता है कि एक बार सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है। फिर सिक्स फिफ्टी के आसपास, सिक्स सेवन, सिक्स सेवेंटी से लगाकर सिक्स नाइन्टी या फिर कहूँ सात सौ का जोन बहुत इंपॉर्टेंट है। उस जोन को क्रॉस करने के लिए यहाँ पर डेफिनेटली स्टॉक को थोड़ा सा कश्मकश करना पड़ सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना। आपका क्या मानना है LIC के स्टॉक में जरूर बताइएगा। Thank you friends watching this video.